वन्द स्लेट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है अधिक अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें आज का क्विज विशय है भारती अर्थ व्यवस्था के क्षेतरक Q1. परसंपत्यों के स्वामित्व और सेवाओं को वित्रित करने के अधार पर आर्थिक गतिविद्यों का वर्गी करण है Option A. प्रात्मिक, माध्यमिक और तृतियक खेतर Option B. संगठित और असंगठित क्षेतर Option C. निजी और सार्वजनिक क्षेतर Option D. इन में से कोई नहीं सही जवाब है Option C. निजी और सार्वजनिक क्षेतर अर्थ व्यवस्था के क्षेतरों को स्वामित्व के आधार पर वर्गी कृत किया जा सकता है 1. सार्वजनिक क्षेतर यह सभी के लाब के लिए सरकार के स्वामित्व में है निजीक क्षेतर यह व्यक्तियों या उनके व्यक्तिगत लाब के लिए व्यक्तियों के समू के स्वामित्व में है Question No.2 सार्वजनिक क्षेतर में संपत्ती का स्वामित्व होता है और सेवाओं द्वारा प्रधान किया जाता है Option A. कोई भी व्यक्ति Option B. MNC Option C. सरकार Option D. ये सभी सही जवाब है Option C. सरकार सार्वजनिक सेवाओं में सार्वजनिक वस्तूओं और सरकारी सेवाओं जैसे सैन्य, कानून प्रवर्तन, बुनियादी धाचे, सार्वजनिक सडकों, पुलों, सुरंगों, पानी किया पूर्ती, सीवर, विद्यत ग्रेड, दूरसंचार, आदी, सार्वजनिक पार्गमन, सार्वजन निक्षिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल के साथ शामिल हैं, जो सरकार के लिए काम कर रहे हैं. Question number 3 सही माध्यमिक्षेत्र की गतिविधी को पहचाने Option A. कपास का उत्पादन Option B. कपड़े का उत्पादन Option C. कपास का परिवहन Option D. इनमें से कोई नहीं सही जवाब है Option B. कपड़े का उत्पादन द्वितियक क्षेत्र में कच्चे माल, खाध्य विनिर्मान, कपड़ानिर्मान और उद्द्योग के द्वितियक प्रसंसकरण शामिल हैं विनिर्मान और उद्यों क्षेत्र को द्वितियक क्षेत्र के रूप में जाना जाता है, कभी कभी उत्पादन क्षेत्र के रूप में, मानव गतिविधियों की सभी शाखाएं शामिल होती हैं जो कच्चे माल को उत्पादों या वस्तूओं में बदल देती हैं. Question No. 4. निमनलिखित में से कौन सा सार्वजनिक क्षेतर के अंतरगत आता है? Option A. Railway. Option B. Tata Iron & Steel Company Limited. Option C. Reliance Industries Limited. Option D. ये सभी सही जवाब है. Option A. Railway. भारतिय रेल राज्य के स्वामित्व वाला राश्ट्रिय ट्रांस्पोर्टर है, जो भारत के रेल परिवहन के लिए जिमिदार है. यह रेल मंत्राले के माध्यम से भारत सरकार के स्वामित्व और संचालित है. Question No.5. द्वितिय क्षेत्र को अध्योगिक शेत्र कहने के पीछे क्या कारण है? Option A. क्योंकि यह अक्रिशी क्षेत्र पर निर्भर करता है? Option B. कारखानों और उध्योगों में होने वाले अधिकांश माध्यमिक शेत्र की गतिविधियां होती है. Option C. क्योंकि यह अक्रिशी क्षेत्र पर निर्भर करता है? Option D. इन में से कोई नहीं. सही जवाब है. Option B. कारखानों और उध्योगों में होने वाले अधिकांश माध्यमिक शेत्र की गतिविधियां होती है. अर्थ व्यवस्था के द्वितियक शेत्र में ऐसे उध्योग शामिल हैं जो एक तयार, उप्योग करने योग्य उत्पाद का निर्मान करते हैं या निर्मान में शामिल होते हैं. इन में से कई उद्योग बड़ी मात्रा में उर्जा का उपभोग करते हैं और कच्चे माल को माल और उत्पादों में बदलने के लिए कारखानों और मशीनरी की आवश्यक्ता होती है Q6. भारत की अधिकांश जनसंख्या किस क्षेत्र में कारेरत है? Option A. क्रिशीक्षेत्र Option B. अध्योगिक्षेत्र Option C. सेवाक्षेत्र Option D. इन में से कोई नहीं सही जवाब है Option A. क्रिशीक्षेत्र क्रिशी कारेबल में व्यापक रूप से व्रिधी हुई है? नहीं, क्रिशी के तहत काम करने वाली आबादी लगभग 70% है, जिसमें गरामीन आबादी 80% है, भारत की राष्ट्रियाए में क्रिशी बहुत तेजी से योगदान दे रही है, भारत के सकल घरेलू उतपाद में क्रिशी की हिस्सेदारी 20.5% है. Question No.7. निमनलिखित में से कौन संगठित क्षेत्र के अंतरगत आता है? Option A. छोटी दुकान. Option B. MNC. Option C. ढाबा. Option D. ये सब ही सही जवाब है. Option B. MNC. संगठित क्षेत्र एक ऐसा क्षेत्र है जहां रोजगार की शर्ते नियत और नियमित होती है और कर्मचारियों को सुनिश्चित काम मिलता है? Question No. 8. सार्वजनिक क्षेत्र का उदेश्य है? Option A. लाभ कमाने के लिए. Option B. सामाजिक कलियान. Option C. दोनों ये बे. Option D. इन में से कोई नहीं. सही जवाब है. Option C. दोनों ये बे. सार्वजनिक क्षेत्र के संगठन एक लाभ कमाने के बजाए एक सार्वजनिक सेवा प्रदान करने के उदेश्य से स्थापित व्यवसाय हैं. समाजिक कुद्यमनिजी संगठन हैं जो व्यवसायक लाइनों के साथ चलाये जाते हैं. लेकिन जहां किसी भ ही मुनाफे को समुदाय में या समाज क्या पर्यावरनिय परियोजनाओं में पुनर निवेश किया जाता है. Q9. मिनरल्स को बाहर निकालना एक गतिविधी है. Option A. Primary Sector. Option B. द्वितियक शेत्र. Option C. तृतिय श्रेनी का उद्योग. Option D. इन में से कोई नहीं. सही जवाब है. Option A. Primary Sector. अर्थ व्यवस्था के प्राथमिक शेत्र में प्राकृतिक संसाधनों के निशकर्षन और संग्रह में शामिल कोई भी उद्योग शामिल है, जैसे की खेती, वाने की, खनन और मचली पालन. Question No.10. निजीक शेत्र के व्यवसायों का मुख्य उद्देश है. Option A. सामाजिक कलियान. Option B. राजनीतिक शक्ती. Option C. अधिकलाब. Option D. इन में से कोई नहीं. सही जवाब है. Option C. अधिकलाब. निजीक शेत्र का उद्यम संगठन के रूपों में से एक है. ये मुख्य रूप से अपनी लाभा प्रदता अर्जित करने और अधिक्तम करने के लिए स्थापित है. उनका एक मात्रों और अंतिमुदेशी जनता के कलियान की तलाश किये बिना लाब में व सेवाक्षेत्र. Option B. क्रिशीक्षेत्र. Option C. रक्षाक्षेत्र. Option D. सेवाकिन में से कोई नहीं. सही जवाब है. Option A. सेवाक्षेत्र. सेवाक्षेत्र को तृतियक्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है, जिसमें मानव गतिविधी की सभी शाखाएं शामिल हैं, जिसका मूल सेवाएं प्रदान करना है. इस प्रकारे कार्य, ज्यान, वितिय संसाधन, बुनियादी धाचा, सामान्या उन का संयोजन प्रदान करना है. Question No.12. द्वितियक्षेत्र भी कहा जाता है. Option A. कृषीक्षेत्र. Option B. सेवाक्षेत्र. Option C. औद्योगिक्षेत्र. Option D. इन में से कोई नहीं. सही जवाब है. Option C. औद्योगिक्षेत्र. द्वितियक्षेत्र में कच्चे माल, खाद्य विनिर्मान, कपड़ा निर्मान और उद्योग के द्वितियक्षेत्र के रूप में जाना जाता है. कभी कभी उत्पादन क्षेत्र के रूप में, मानव गतिविधियों की सभी शाखाएं शामिल होती हैं जो कच्चे माल को उत्पादों या माल में बदल देती हैं. Q13. GDP क्या है? Option A. सकल घरेल उत्पाद, सकल घरेल उत्पाद, सकल घरेल उत्पाद तीनों क्षेत्रों के कुल उत्पादन का योग है. Option B. सकल घरेल उत्पाद, सकल घरेल उत्पाद यह कुल संख्या का सामान है जो तीनों क्षेत्रों में सेवाएं है. Option C. दोनों यबे. Option D. कोई नहीं, सही जवाब है Option A. सकल घरेलू उत्पाद सकल घरेलू उत्पाद तीनों क्षेत्रों के कुल उत्पादन का योग है सकल घरेलू उत्पाद किसी देश के भीतर आर्थिक गतिविधी के मूल्य को मापता है कडाई से परिभाशित, GDPX समय की अवधी में अर्थ्विवस्था में उत्पादित सभी अंतिम वस्तूओं और सेवाओं के बाजार मूल्यों या कीमतों का योग है Question No.14 द्वारा अधिक रोजगार उत्पन किया जा सकता है Option A. बांध और नहर निर्मान Option B. द्वितियक और तृतियक क्षेत्रों का उत्पादन बढ़ाना Option C. अर्ध ग्रामीन और ग्रामीन क्षेत्रों में उद्ध्योगों और तृतियक क्षेत्र की गतिविधियों को बढ़ावा देना Option D. ये सभी सही जवाब है Option D. ये सभी जिन तरीकों से भारत जैसे देश में अधिक रोजगार स्रिजित किये जा सकते हैं वे हैं आयदी अधिक बांध बनाये जाते हैं और सभी छोटे किसानों को नहर का पानी उपलब्द कराया जाता है तो क्रिशीक शेत्र में बहुत सारे रोजगार पैदा हो सकते हैं टू सस्तीरिन सुविधाएं और फसल बीमा प्रदान करने के परिनामस्वरू पधिक रोजगार मिल सकता है Q15 GDP की गनना करते समय केवल तैयार माल के मूल्यों पर विचार करने की आवश्यक्ता क्यों है Option केवल तैयार माल का उच्छ मूल्य है Option B अंतिम माल के मूल्य में पहले से ही मध्यवर्ती माल का मूल्य शामिल है Option C. अंतिम माल के मूल्य में पहले से ही विनिर्मान का मूल्य शामिल है. Option D. इन में से कोई नहीं. सही जवाब है. Option B. अंतिम माल के मूल्य में पहले से ही मध्यवर्ती माल का मूल्य शामिल है. केवल अंतिम सामान को GDP को मापने में गिना जाता है क्योंकि अंतिम अच्छा बनाने में इस्तिमाल होने वाले सामान को अंतिम अच्छे में शामिल किया जाता है. इसलिए इसे दो बार गिना जाएगा अन्य था उप्योग किये गए furniture का मूल्य जो खरीदा और बेचा जाता है उसे गिना नहीं जाता है क्योंकि इस्तिमाल किये गए furniture को GDP में एक साल पहले शामिल किया गया होगा Q16. बेरोजगारी शब्द किस से समबंधित है? Option A. लोग पूरी तरह से नियोजित नहीं है Option B. लोग काम करते दिखते हैं लेकिन उन्हें उनकी क्षमता से कम काम करने के लिए बनाया जाता है Option C. ये दोनों Option D. ये दोनों इन में से कोई नहीं सही जवाब है Option C. ये दोनों वह स्थिती जिसमें शंबल में लोग पूर्ण अकालिक या नियमित नौकरियों से कम या रोजगार पर होते हैं उनके प्रशिक्षन या आर्थिक जरूरतों के समबंध में अपर्याप्त होते हैं बेरोजगार होने की स्थिती Question No.17 बेरोजगारी को प्रच्छन बेरोजगारी भी कहा जाता है क्योंकि Option A. एक बेरोजगार व्यक्ती के विप्रीत बेरोजगार व्यक्ती की स्थिती छिपी हुई है Option B. एक नियोजट व्यक्ती के विप्रीत बेरोजगार व्यक्ती की स्थिती दर्शनिय है Option C, एक नियोजत व्यक्ती के विप्रीत, बेरोजगार व्यक्ती की स्थिती दर्शनिय है Option D, इन में से कोई नहीं, सही जवाब है Option A, एक बेरोजगार व्यक्ती के विप्रीत, बेरोजगार व्यक्ती की स्थिती छिपी हुई है जब लोगों की आवशकता से अधिक संख्या उत्पादक गर्तिविधियों में लगी होती है, तो इसे बेरोजगारी कहा जाता है इस मामले में एक व्यक्ति द्वारा किया गया कारे छिपा हुआ है और भले ही उस व्यक्ति को रोजगार से हटा दिया गया हो, लेकिन उत्पादन वही रहेगा। इसलिए बेरोजगारी को प्रच्छन बेरोजगारी के रूप में भी जाना जाता है। Q18. विकास के प्रारंभिक चर्णों के दौरान कौन सा क्षेत्र महत्वपूर्ण था? Option A. कृषी. Option B. और द्योगिक. Option C. सेवा. Option D. कोई नहीं, सही जवाब है। Option A. कृषी. प्रात्मिक चेत्र विकास के प्रारंभिक चर्णों में आर्थिक गतिविधी का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्र था? Question No.19. आर्थिक गतिविधी को पहचाने? Option A. बगीचे में खेल रहे बच्चे. Option B. स्कूल में पढ़ाने वाले शिक्षक. Option C. ट्रेजर Option D. ये सब ही सही जवाब है. Option B. स्कूल में पढ़ाने वाले शिक्षक. अर्थशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है और मनुष्य एक सामाजिक प्रानी है. इसलिए, एक अर्थ व्यवस्था के भीतर हर व्यक्ति को पैसे कमाने के लिए या विभिन चाहतों को पूरा करने के लिए कई गत्विधिया करनी पड़ती हैं. इनमें खेती और खेती और द्योगिक कार्य, शिक्षन, विपनन, कपडेद होना आधी शामिल है. Question No. 20. नरेगा का फुल फॉर्म क्या है? Option A. राश्ट्री अतर कसंगत रोजगार गैरंटी अधिनियम. Option B. राश्ट्री अग्रामीन रोजगार गैरंटी अधिनियम. Option C. राश्ट्री अग्रामीन रोजगार मार्गदर्शन अधिनियम. Option D. इनमें से कोई नहीं. सही Option B, राश्ट्री या ग्रामीन रोजगार गैरन्टी अधिनियम या नरेगा नंबर 42, जिसे बाद में महात्मा गांधी राश्ट्री अग्रामीन रोजगार गैरन्टी अधिनियम म्यरेगा के रूप में नाम दिया गया, एक भारती अश्रम कानून और सामाजिक सुरक्षा उपाय है जिसका उद्देश रिकाम का अधिकार की गैरंटी देना है विडियो देखने के लिए धन्यवाद यदि आप इस क्विज का अभ्यास करना चाहते हैं, तो अब नीचे दिये गए विवरन में लिंक पर और वन्द स्लेट अप्लिकेशन डाउनलोड करें यदि आपके पास हमारे लिए कोई सुझाव है तो कॉमेंट करें अगर आपको विडियो पसंद आया है और इसे अधिक देखना चाहते हैं, तो अंगूठे को हेट करें और भविश्य के विडियो के अधिक अपडेट प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर ग्लिक करें